मानसून के आने के बाद से जहां देश भर के कई राज्यों में जहमाजम बरसात हो रही है और तापमान में गिरावट आई है बही दिल्ली का हाल इसके बिलकुल भिप्रीथ है दरसल दिल्ली में बीते कुछ दिनों से बारिस नहीं हो रही है जिसकी बज़े से राजधानी का तापमान भी बढ़ गया है और उमस भी काफी ज़्यादा महसूस हो रही है भहियान ने राज्यों की बात करें तो विहार यूपी मुंबई में कई जगहों पर बारिस की बज़े से जन जीवन बेहाल हो गया है मौसम भी भाग ने तो आज भी मुंबई में भारी वारिश का अनुमान जताया है आईए जानते हैं कि 9 से 10 जुलाई के बीच देश भर का मौसम कैसा रहने वाला है यूपी बिहार में मानसोन कुछ ज़्यादा ही महरवान है जिसकी बज़े से दोनों ही राज्यों के कुछ इलाकों में बार का खत्रा मडराने लगा है मौसम भी भाग ने 9 से 12 जुलाई तक बिहार में भारी वारिश का अलर्ट जारी किया है बता दे की बीते कुछ दिनों से पढ़ रही बारिश की बज़े से नदिया खत्रे की निसाने से उपर वह रही है जिसकी बज़े से बार का खत्रा मडराने लगा है कुछ ऐसा ही हाल यूपी का भी है यूपी के भी कई सहरों में आज बारिश की छेताबनी जारी की गई है पहाडों पर भी इस साल मानसून में बारिश हो रही है मौसम विभाग ने हिमांचल प्रदेश और उत्राखंड दोनों ही राज्यों के लिए आने वाले कुछ दिनों के लिए बारिश का अलड जारी किया है मौसम विभाग के अनुसार हिमांचल प्रदेश में 10 से 12 जुलाई और उत्राखंड में 9 से 12 जुलाई के बीच बारिशों शक्ति है इसके साथ ही पहाड़ी इलाकों में मौसम विभाग ने लैंडिस लाइट का भी खत्रा बताया है